दोस्तों, आपके फ़ोन पे कोई कॉल करके परेशान कर रहा है और आप उस बंदे को नहीं जानते हो, तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में एक सेटिंग कर सकते हो जिसका सेट जो सेटिंग करने से ना आपके फ़ोन पे जिसको चाहोगे उसी का कॉल आएगा, जिसको नहीं चाहोगे उसका कॉल जो है हमेशा के लिए नहीं आएगा। तो ये सेटिंग जो है कमाल का है। ये सेटिंग करने से ही आपके फ़ोन पे जिसका मर्जी उसी का कॉल जो है आने लगा और जिसका मर्जी नहीं है उसका कॉल जो है आपके फ़ोन पे हमेशा के लिए जो है बंद हो जाएगा। तो ये कैसे आप अपने फ़ोन में करोगे जानने के लिए वीडियो आपको अंत तक देखना होगा। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो बनाने में मेहनत लगता है तब जाके एक वीडियो आपके लिए तैयार होता है। तो वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा, वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम लिख के भेज दीजिएगा। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, आपको बार बार कोई कॉल करके अदर अदर नंबर से परेशान कर रहा है, वो नंबर आपके फ़ोन में सेव भी नहीं है, आप उसको जानते भी नहीं है, ट्रू कॉलर नाम भी उसका नहीं बता रहा है। तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के प्ले स्टोर खोल के ट्रू कॉलर ऐप को जो है फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना। अगर इनबिल्ट आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल है तो यहाँ पे आपकी अपडेट जो है कर लेना है। अपडेट करने के बाद ओपन करना है। ओपन करोगे तो इस तरह से आपके फ़ोन का ट्रू कॉलर जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको प्रोफाइल वाला आइकन पर टच करना है, नीचे जाना है। नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको मैनेज ब्लॉकिंग का ऑप्शन जो है देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर आपको टच करना है। उसके ऊपर टच करोगे तो यहाँ पे देखोगे तो आपके फ़ोन में मैनेज ब्लॉकिंग ऑफ होगा, तो यहाँ पे बेसिक वाला पे आ जाना है। बेसिक वाला पे आने के बाद आपको नीचे जाना है। यहाँ पे नंबर ब्लॉक कॉल है, इसको आप जो है ऑन कर लीजिएगा, ऑफ रहेगा तो इसको भी जो है ऑन कर लीजिएगा। उसके बाद ये सब आपके फ़ोन में देखोगे तो बंद रहेगा, तो इसको ऑन कर लीजिएगा। यहाँ पे इसको ऑन कर लीजिएगा। और नीचे देखिए, ध्यान देने वाली यहाँ पे बात आता है, number not in phone book, मतलब आपके फ़ोन बुक में अगर इस जो कोई नंबर सेव नहीं है तो उसका कॉल नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे एडवांस ब्लॉकिंग है, एडवांस ब्लॉकिंग के अंदर ये सेटिंग मिलता है, तो इसको हम ऑन कर देंगे। अगर इसको ऑन कर देते हैं ना तो फालतू का कॉल जो एक दो तीन चार नंबर से आता रहता है, जो आपको फालतू में परेशान जो है सस्पेक्ट स्पाम वाला सब जो आता रहता है कॉल, ये आपको परेशान नहीं करेगा। ठीक है, आपके कॉन्टैक्ट नंबर में जो नंबर सेव होगा ना, सिर्फ उसी का कॉल आएगा, बाकी किसी का कॉल जो है नहीं आएगा। हमेशा के लिए जो है ये जो है सेटिंग जो है चालू हो जाएगा। ठीक है, अगर आप बंद करना चाहते हो तो फिर बंद कर सकते हैं, कोई परेशान कर रहा है तो इसको ऑन करके बस छोड़ दीजिए। ठीक है, दो चार दिन के लिए रहने दीजिए, क्या ज़रूरत है हमको फालतू आदमी से बात करने का। जिसका ज़रूरत होगा वो मेरे कॉन्टैक्ट नंबर में सेव ही है, उसको हम कॉल कर सकते हैं या वो जो है हमें खुद कॉल कर लेगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में ये सेटिंग कर सकते हो, आपके मर्जी से ही कॉल आपके फ़ोन पे आएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा।